कि अच्टेलिया दा करांटी ट्वेंटी चैंपियंज इन दो वर्ड और तामने भारत भारत जो इस समय वह थोड़ा सा एक्षा अपकी मार खाकर आए हैं थोड़ा सा मां दिर चूटे हैं तौज थोड़ी दिर पहले हुआ था जो भारत ने नहीं जीता था वो तौज जीता आस्टेलिया ने टॉस जीत के गेंदवाजी का फैसला वो तो सभी करते हैं शॉट्स इस खिलाडी के पास भी हैं नाम है केल राहुल रोईच शर्मा उनके साथ इस मैदान पर श्रिलंका के खिलाफ ओडिया डबल सेंचरी मारी थी जॉश हेजलवोड 31 मुकाबले 46 विकेट पहली गेंद पैरों पर और पहले रन भारत और केल राहुल के खाते में चलिए इस बार हवाँ मारा जरूर और फील्डर्स अच्छा का गया यह ओल्बॉस होम डिलिवरी दी प्री जॉश हेजलवोड के हाथ में पहले आगे फिर पीछे खाते में च्छे है कदमों का इस्त दूसरे ओवर के समापती और वह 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 एक बढ़े पिक अप शॉट है पीछे फील्डर्स तक गेंद पहुच गई है रोहिट शर्मा एक और गेंद को हवा में मानने का प्रयास जॉश के खाते में पहली सफल का रोहिट के खाते में है 11 21 पर एक है भारत देख सो पांचवा मुकाबला 2585 दान्स ओ बारी किनारा यहां पर भी लगा था यह साथ में मुपसा चौका भी मिला है निकल गई निकल गई और बहुत के जाओ फील्ड है निकल गई तो निकल पड़ी जॉक्य के साथ ऊवर्तमाई उपर खोरी फ्लाइट खेला है मिटोन के हाथों में खेला है यह प्रेशर तैयार किया थोड़ा बड़ी सफ़ाता है एक और अस्ट्रेलिया के लिए बिसपॉ और है पॉइंट है कि अलांग ग्राउंड थास के कालीन को चीरती हुए गें बाउन्डरी की तरफ सूरे की तपेश जो है वो मैसूस हर दिशा में होती है चाहे आस्मान में हो या चाहे बीच महिदान में और यह वेटरीन चौट यह गैप अच्छा मिलेगा यहां पर चौका पैट्स पेगेंड पैट्स पेगेंड मत डालिये पच्टाएंगे सीगा सेंग्ज में यहां फिर ऐसे मारिये गेंड को पहुंचाईये दर्शकों में वारा शॉट के राहूल कि यहां मिल जाएगा एक यह पचास कुछ खास है यह भारत की आस और राहूल ऐसी तॉम में रहे तो फिर वर्ल्ड कॉप अपने पास है शॉट कड़क है एक गलाईयों में गला है नांस्तूरे कुमार है पीछे फील्डर ने कोशिश भरता किया लेकिन मिल गया चौका ग्लन मैक्स्वेल यह भी गई है या पीछे फील्डर मौजूद है दे दिये वहाँ पर कैच शॉट यह इंको पसंद है लेकिन इस बार पीछे फील्डर ढूंडा है गेंद में शाइद गती कम पी इस वज़ाद से वो दूरी मिली नहीं रहूल ने बनाए पच्पन दोजार बाइस एक माइल्स्टोन साल राय हार्दिक पंडिया के लिए शॉट सूरे कुमार यादव लोगउन पे फील्डर ने गेंद की तरफ देखा भी नहीं यह और भी उचा पूरी तरीके से सोवर पे मोहर सूरे कुमार यादव की हार्थेक पंडिया हार्थेक पंडिया कमाल का स्वाथ थोड़ा क्यूट शॉट थोड़ा लेट खेलना जाते थे थर्ड मैं की दिशा में है लेकन सीधा विगेट कीपर के दस्तानों में कैमरोन ग्रीन के लिए यह सफल था सुरे कुमार यादव चाले संकर की आओ एक सचापीज पर चाहां अक्सर पटेल के पास बहुत बड़ा मोका है प्रीज किलने का प्रयास वह गाप एक तंस बस्त बहुत बहुत बढ़ी आशाट यह देखी है शाट प्रीज को टागेट किया निकल गई निकल गई कैप से गेंड यहां काती में परिवरताने नीचे फिल्डर आता हुआ अक्सर पटेल की पारी को किया है समाप बने शॉट का प्रयास ऑस्ट्रेलिया के लिए एक और सफल था चिया बिलकुल देमी गें थी दीमी गेंद पर देखिये बले के बीच में लगी और अक्षार पटेल आउट हो गया है चेर अंतर के एक तो चैनी सब्सक्राइब क्या वनवाई मुकाबला एक सट्रालीज का स्ट्राइक रिक रिट कि इतना पाइन मारना नहीं चाहते थे लेके नाहार देख जितका दिन है डाउन दाग्राउंड यह शॉट नहीं है संदेश है यह उचाई का भी छक्का है और पाई का भी छक्का है अब फील्डर को आगे बुलाया था उसको पीछे भगाया है नेथन एलस आउट है थी संस के सामने बिलकुल सामने आए उंडली ड्रस वैसी ले लीजे ले लीजे ले लीजे ले लीजे हर्शल पटेल आया है बल्ले बाजी के लिए ओ हर्शल ओ या बात है यह पीछे फील्डर औरे क्या अटेंप्ट है भाई ग्लैन मैक्सवेल इंक्रेडिबल अटेंप्ट है यह यह छे को कैसे आप एक पे तबदील करते हैं यह करके बताया हैं गई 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 निकल जाएगी निकल जाएगी चक्का लगाया है बंदे का नाम हार्दिक है इस अर्चतक से सब को बताया है वेल प्लेड हार्दिक पंडिया क्या बात है क्या शॉट है यह सबसे अगर जल बाजी करनी पड़ती है वो है ओपनिंग बलेड बाताया है लेकिन अब आस्ट्रेलिया को जीत के लिए बनाने हैं 120 गेनों में 209 राज तो सबसे अगर जल बाजी करनी पड़ती है वो है ओपनिंग बलेड बाजों को वह ही कुछ किया है फिंच और कैमरन ग्रीन ने और यहां तैयारी पूरी 84 विकेट अठकतर मुकावले भूमनेश और कुमार यहां बात है छे के साथ पहली गेन एरन पिंच यह साड़े तीन साल के बाद पहली गेन थी टीट्वेंट की अंठर राश्ट्रे क्रिकेट में उमेश यादब की सौनने की तरफ दो तीन बाउंस और चौका एक और यह स्लोर गेस थी जब हाथ से निकली बल्ले से तो सूपर फास थी चौथा चौका चौथा चौका बहारी किनारा लगा जरूर है पर भागे का साथ भी है ओवर पॉइंट वन बाउंस चौका तीज़े ओवर में तीज़रा चौका जाके गेर लगी है सौनस पर यूमें अफ्सर है छे बार आउंट कर चुके थे इससे पहले उनने त्वारियों में और वही कहानी फिर दोहर आई है भार्दिया टीम को मिले पहली सा वलता फिंच हुए आउट बाइस पे स्टीव स्मिथ नमबर तीन पर आये हैं इसके सामने उचाई है थोड़ा अत्रीक तुचाल कि नज़ा डालते हैं अक्रोस गए थे यहां अगर डियरेस की मांग की होती जरूर एक थोड़ा भ्रम रहता है अगर बहुत उचे कट के बले बाज अक्रोस लेकिन एक डम सामने थे आखरी गेन पे थोड़ी ताकत के साथ किया वार वाइड रिक्रीज एगिन फील्ड का इस समय आप इस्तिमाल करेंगे मिड़ अप मिड़न दायरेक अंदर क्या चौका मिलेगा जी हां एक दम स्लॉट में तैरते हुए देखिए गेन को एगेन थोड़ा अंदर की तरफ आई थोड़ी गूगी थी फील्डर से दूर ही रहेगी दूसरा छक्का इस ओवर का डान दर ट्रैक मिड़ाफ का फील्डर अंदर था छोटी एगेंज पीछे फील्डर छिटा क्या मौका चॉंक्स ट्रियेट किया था अकसर पडेल बहुत बार ऐसी गलती करते नहीं कंट्रोल में यहां भी नहीं लेगिन इस समय वान वेट्राफिक कनेक्शन अच्छा नहीं है एक मौन टैक छूटा है यहां राहू से छूटा है पहले अक्षर ने छोड़ा था अब अक्षर की गेंद पर छूटा है इससे आप भार से मंगवा लीजिए क्योंकि कैमरन ग्रीन इस छे के साथ टी ट्वेंटी करियर का पहला आर्च चतक छे के साथ किया है पूरा इसको वो ऐसा लग रहा है कि चंदीकर से मंगवाना पड़ेगा गेंद उपर की तरफ गई है नीचे फील्डर आएंगे इस बार पकड़ेंगे ड्रिंक के बाग की पहली गिल अक्सर बडेल क्या बाग गोग्रीन अपना विल्यंग की तरफ और कैमरन ग्रीन ने अच्छी बल्यबादे की है एक सट रंग करके आउट एकसर उपर दो बल्यबाजी के लिए आया है ग्लेन मैक्सवेल स्टीव स्मिथ एक गजब बैडल शॉट था यह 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 गैप में गई है आउट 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 क्या कुछ हुआ है कुछ लगा है दिनेश का तिक दुमार वार अलेलिया वाई द्यर्स कि अधिविड गई प्रीज यह प्रीजिटियर विजिटियर फिस अधियर इस अधियर स्पाइक वन अबॉल इस निक्स पीडिया अग्टी टोर दिनेश का तिक साउस आउट निया दिर्स प्रीज टीजिटियर प्रीजिए यह थाई विल्टियर अग्टेशन टिंड फट्रिजिटर अग्टेशन घ्र्स प्रिया तैक्टिंड गॉल्टेविट एंग श्याटी अग्टेशन तिंडेट्डि इस तो फील द इस इसील को केलने का प्रेस लेटा है मैक्सवल नहीं इंगलिस सही दो बार गैप को भेड़ा है बाक-टो-बाक बाउंडरीज एक और गेंद गैप में रूम बनाया था और जगा धून्ड बिली स्टैंड आउट गेंद बाज है अक्सर पटेल इस वजह से आज की शाम अक्सर के नाम सीद अलेक्स तब पें संपन्क इंग्लिस की पारी को किया खाती अक्षर पटेल की चतुराई काम है भारतीय तीम को इंग्लिस को आउट कराने में उन्होंने बनाए संत्रह 145 पर पांच चॉंसर्डवा मकावला मैथ्यू वेड का यह क्या पने एगें फिल्डर से दूर है एगें दो फिल्डर उनके बीच में निकल गए गें यह सूपर फास्ट आउट फिल्ड है एक और चौका यह अच्छा कनेक्शन है कॉटन गोल चॉंक आज तो किसमत का रंग भी लगता है गोल है बल्ला खुमाया बहुत जोर से और बहुत दूर भेजाए गेंद को फ्लैट एक और छे यह चौका है वहाँ दो पीछे फिल्डर जमाया थे वो यॉर्कर के लिए थे वहाँ तो फिल्डर है भी नहीं उस गेंद के लिए तो फिल्डर जमाया भी नहीं फिल्डर यहाँ भी नहीं है एक और चौका है इस 19 वे ओर में आए है 16 रंज जीत के लिए आप उस्टेलिया को चाहिए मात्र दो गेंदे बची एच्छे टिम डेविड फ्लाइट पीछे फील्डर कैच यूजी चहल को मिली सफलता तू लेट तू लेट टिम डेविड आउट गुए अठारा पे दोस्ट सांथ पिछे पैट कमिंस ताम ने यूजी चहल गूगली गेंद नहीं गैप मेंद को डाला इस शॉट के साथ ऑस्ट्रेलिया ने सेकंड बेस सक्सेस्फुल रंचेज यहां कायम किया है अक्षर के नाब सीद अलेक्स सब पे संपन्च इंग्लिस की पारी को किया खत्म अक्षर पटेल की चतुराई काम है भारतिय टीम को इंग्लिस को आउट कराने में उन्होंने बनाए 17 145 पे पंच 64 वा मुकाबला मैथ्यू वेड का यह क्या क्या है गें फील्डर से दूर है गें दो फील्डर उनके बीच में निकल गए गें यह सूपर फास्ट आउट फील्ड है एक और चौका यह अच्छा कनेक्शन है कॉर्टन गोल चांक आज तो किसमत का रंग भी लगता है गोल्ड है बल्ला खुमाया बहुत जोर से और बहुत दूर भेजा है गेंद को फ्लैट एक और छे यह चौका है वहाँ दो पीछे फिल्लर जमाये थे वो यॉर्कर के लिए थे वहाँ तो फिल्लर है भी नहीं उस गेंद के लिए तो फिल्लर जमाया भी नहीं फिल्लर यहाँ भी नहीं है एक और चौका है इस 19 वे ओवर में आए है 16 रंस जीत के लिए आप उस्टेलिया को चाहिए मात्र दो गेंदे बची है छे तिम डेविड फ्लाइट पीछे फिल्डर कैच यूजी चहल को मिली सब्सक्राइब तुले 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 टिम डेविड आउट वे अठाना पे 207 मिछे पैट कमिंस ताम नी यूजी चहल गूगली गें नहीं गाप में गेंद को डाला इस शॉट के साथ ऐस्ट्रेलिया ने सेकेंड बेस सक्सेस्फुल रंचेज यहां कायम किये कर दो कर दो कर दो